तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के Channel में। और इस वीडियो में गाइज़ मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आप सभी लोगों को Telegram के एप्लीकेशन में एक Problem आता है, यहाँ पे लिखा रहता है This channel Cannot Be Displayed, तो इस तरीके से अगर आपको लिखा हुआ देखने को मिलता है Telegram के एप्लीकेशन में, तो इस वीडियो में मैं आप सभी को इस Problem का सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस Problem को सॉल्व करनी है। तो इस Problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, जब आपको ये Problem आता है तो गाइज़ उस टाइम आपको इस Telegram के एप्लीकेशन से कुछ इस तरीके से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद गाइज़ उसको फिर से ओपन करना है, Telegram के एप्लीकेशन को आपको फिर से ओपन करके फिर से देखना है, यानी कि री ओपन करना है। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है आपकी Problem सॉल्व हो जाए, बट ऐसा करने से भी आपकी जो Problem है वो सॉल्व नहीं होती है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में Telegram का जो एप्लीकेशन है उसको आपको प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। तो आप सभी लोग अपडेट कर लीजिए, उसके बाद दोस्तों आपकी Problem नहीं आएगी। तो और अगर आपको फिर भी Problem आ रहा है तो यहाँ पे आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। तो फ़ोन के सेटिंग में आ जाइए और यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एप्लीकेशन का, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद गाइज़ यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा मैनेज ऐप्स करके, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको लिखना है Telegram. तो जैसे ही आप Telegram लिखेंगे तो ये जो एप्लीकेशन है वो आएगा, तो आप उसको ओपन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्टोरेज का ऑप्शन देख, देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पे इसको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इसका डाटा क्लियर कर लेनी है। तो आप सभी लोग डाटा क्लियर कर लीजिए और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी Problem नहीं आएगा। तो गाइज़ इसी तरीके से आप सभी लोग इस Problem को सॉल्व कर पाएंगे। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे Channel को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।